राजधानी Jaipur सहित प्रदेश भर में वायु, मृदा, ध्वनि प्रदूषण एक गंभीर समस्या बनकर उभर रहा है। राजस्थान में वायु प्रदूषण का स्तर राजस्थान के कई शहरों में अब भी ज़्यादा बेहतर स्थिति में नहीं है। Bhiwadi अब भी देश के टॉप 15 दूषित शहरों में शुमार है। लैंसेट के शोध के मुताबिक वर्ष 2019 में प्रदेश में कुल मौतों में से 21% वायु प्रदूषण के कारण हुई है। देश भर के लिए मौतों का ये औसत 18% है। मुख्य रूप से ठोस कचरे से फैलने वाले प्रदूषण और जल प्रदूषण के मुकाबले वायु प्रदूषण अधिक हानिकारक है। इधर हरियाणा और पंजाब में जलाई गई पराली का धुआं भरतपुर, अलवर तक पहुंच रहा है। हाल ही में भरतपुर में संचालित 384 ईंट भट्टे और स्टोन क्रैशर के संचालन पर रोक लगाई थी। मंडल के अधिकारियों के मुताबिक मध्य प्रदेश, गुजरात की तर्ज पर औद्योगिक जगहों पर हरियाली विकसित करने, कम लागत में एसटीपी की संख्या बढ़ाने की कवायद की है। Bhiwadi से इसकी शुरुआत की। वहीं स्वच्छ पवन नील गगन कार्यक्रम को नए रूप में शुरू किया जाएगा। नए साल में Jaipur सहित अन्य बड़ी जगहों से इसकी शुरुआत होगी और सभी विभागों को एक प्लेटफॉर्म पर आने की जरूरत है। Bhiwadi में 500 वर्ग मीटर से अधिक निर्माण कार्य करने पर सीपीसीबी के पोर्टल पर जानकारी देने की व्यवस्था शुरू की है। ये नियम पूरे प्रदेश में जल्द लागू किया जाएगा। राज्य सरकार को प्रस्ताव भेजा है। हर साल राजस्थान में 60,000 टन प्लास्टिक वेस्ट में से निस्तारण केवल 8100 टन कचरा हो रहा है। तो आपको बता दें कि देश भर के लिए 18%, क्योंकि जो वायु प्रदूषण है वो काफ़ी तेज़ी के साथ बढ़ता जा रहा है। अभी भी राजस्थान की अगर बात करें तो जो Bhiwadi अलवर का वो टॉप 15 शहरों में शामिल है सबसे ज़्यादा प्रदूषित, और जो पराली का धुआं है वो भरतपुर और अलवर तक पहुंच रहा है। हाल ही में भरतपुर में संचालित 384 ईंट भट्टे और स्टोन क्रैशर के संचालन पर रोक लगाई थी। और जो मंडल के अधिकारी हैं उनके मुताबिक मध्य प्रदेश और गुजरात की तर्ज पर औद्योगिक जगहों पर हरियाली विकसित करने और कम लागत में एसटीपी की संख्या बढ़ाने की कवायद की है और Bhiwadi से इसकी शुरुआत की गई है। तो स्वच्छ पवन नील गगन इस कार्यक्रम को नए रूप में अब शुरू किया जाएगा और नए साल में Jaipur सहित अन्य बड़ी जगहों से इसकी शुरुआत होगी और सभी विभागों को एक प्लेटफॉर्म पर आने की जरूरत है। Bhiwadi में जहां 500 वर्ग मीटर से अधिक के निर्माण कार्य करने पर सीपीसीबी के पोर्टल पर जानकारी देने की व्यवस्था शुरू की है और ये नियम पूरे प्रदेश में जल्द लागू किया जाएगा। राज्य सरकार को प्रस्ताव भेजा है। हर साल राजस्थान में 60,000 टन प्लास्टिक वेस्ट में से निस्तारण केवल 8,100 टन कचरा हो रहा है।
तो प्रदूषण नियंत्रण मंडल दिवस के मौके पर आपको बता दें कि एक पहल यहाँ पर की जा रही है राजस्थान में, जिसकी शुरुआत Bhiwadi से होने जा रही है, जहाँ पर इसके तहत जो कचरा है, वेस्ट, उसको लेकर ये नवाचार, क्योंकि आपको बता दें कि Bhiwadi और Jaipur राजस्थान से देखे जाएं तो दोनों शहर सबसे ज़्यादा प्रदूषित शहरों की श्रेणी में शामिल। चलिए इस पर ज़्यादा जानकारी और अपडेट के साथ हमारे सहयोगी हर्षित फोन लाइन पर हमारे साथ जुड़ गए हैं। हर्षित, राष्ट्रीय प्रदूषण दिवस के मौके पर प्रदूषण को कम करने के लिए किस तरह की योजना लाई जा रही है, क्या कुछ प्लानिंग है इसे लेकर?
जी बिल्कुल, राजधानी Jaipur समेत प्रदेश भर में वायु, मृदा, ध्वनि प्रदूषण एक गंभीर समस्या बनकर उभर रहा है, जो कि आगामी दिनों के लिए प्रदेश के हिसाब से चिंताजनक विषय हो सकता है। राज्य प्रदूषण नियंत्रण मंडल के मुताबिक बात की जाए तो अगले महीने से प्रदेश में कई मॉडल यहाँ पर अन्य राज्यों की तरफ से लागू किए जाएंगे, जो कि प्रदूषण के स्तर को कम करने के लिए कुछ हद तक एक अच्छे इंतजाम माने जा सकते हैं। वर्तमान स्थिति की बात की जाए तो प्रदेश की आबो हवा लगातार एक खराब श्रेणी में दर्ज की जा रही है, जिसमें Bhiwadi सबसे खराब श्रेणी में यहाँ पे दर्ज किया गया है। आगामी दिनों की बात की जाए तो नील गगन एक प्रोग्राम प्रदूषण नियंत्रण मंडल की ओर से अगले महीने से यहाँ पे शुरू किया जाएगा। इसके साथ में ही औद्योगिक जगहों पर हरियाली को विकसित करने पर भी यहाँ जोर दिया जाएगा।
जी अच्छा, अभी इसकी शुरुआत क्या सिर्फ Bhiwadi से हो रही है, आगे और इसके प्रसार को लेकर क्या कुछ योजना है?
जी बिल्कुल, राज्य प्रदूषण नियंत्रण मंडल के अधिकारियों के मुताबिक बात की जाए तो सीबीसीबी की गाइडलाइन के मुताबिक Bhiwadi में 500 वर्ग मीटर से अधिक का मकान बनाने पर जो आमजन है उनको जानकारी वेबसाइट पर देनी होगी। इसके साथ में इसी मॉडल को अब पूरे प्रदेश में यहाँ पे लागू किया जाएगा।
जी चलिए, बिल्कुल हर्षित, इस तमाम जानकारी के लिए शुक्रिया। तो आपको बता दें कि राष्ट्रीय प्रदूषण नियंत्रण दिवस पर राजस्थान में ये पहल की जा रही है, क्योंकि राजस्थान का Bhiwadi और Jaipur जो कि सबसे प्रदूषित शहरों में शुमार है। तो ऐसे में वायु मृदा प्रदूषण को लेकर राजस्थान प्रदूषण नियंत्रण मंडल विभिन्न विभागों को एक ही जाजम पर जोड़ेगा, यानी इस तरह की योजना बनाई जा रही है।